ॐ अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः।
हरे कृष्णा। Sri Chaitanya Charitamrita अध्याय बीस, मध्य लीला, प्रयास संख्या थ्री वन नाइन। चैतन्य महाप्रभु द्वारा Sanatana Goswami को दी गई शिक्षाएँ। मनवंतरावतार एबे सुन एबे सुन सनातन, असंख्य गणन तार सुनह कारण। हे सनातन, अब मनवंतर अवतारों के बारे में सुनो। वे असंख्य हैं और उनकी गणना कोई नहीं कर सकता। जरा उनके स्रोत के विषय में तो सुनो। वास्तव में सृष्टि अनंत काल से चल रही है। ऐसा हम सुनते हैं कि ब्रह्मा जी के हर दिन में एक बार भगवान स्वयं अपने रूप में आते हैं, अपने कृष्ण रूप में आते हैं। तो भगवान के, क्योंकि ये सृष्टि अनंत काल से चल रही है, इसका आप समझ सकते हैं कि भगवान के कितने अवतार हो गए होंगे। ब्रह्मा जी, कितने ब्रह्मा जी जा चुके हैं, कितने ब्रह्मा जी आ चुके हैं, कितने ब्रह्मांडों में कितने ब्रह्मा जी हैं। हाँ, एक हर दिन में एक बार का समझते हैं, साल में तीन सौ पैंसठ बार वो इंटू हंड्रेड, मतलब इतने अगर इंसान के जीवन में भी सोचो तो कितना, तो कितनी बार भगवान आ चुके हैं। तो ब्रह्मा जी के एक दिन में ही कितना, एक सेवेंटी वन मनु बदल जाते हैं। आप सोच सकते हैं कि कैसे सेवेंटी वन युगा साइकिल में, सॉरी, एक मनु बदलता है तो चौदह मनु आई थिंक बदलते हैं ब्रह्मा जी एक दिन में। तो चौदह मनु बदलेंगे तो हर ब्रह्मा जी के उस एक दिन में चौदह मनवंतर अवतार। अब आप सोच सकते हैं अगर हर मनवंतर में एक अवतार मान लिया जाए तो, एक माना जाए तो, तो इस प्रकार से जो अवतार हैं वो असंख्य हैं। इससे पता पता चलता है भगवान कितने बिजी हैं हम लोगों को ले जाने के लिए, और कोई काम नहीं है। यहाँ पे आने का एक ही पर्पज़ है, लेकिन हम लोग अपनी अशुद्धियों में डूबे हैं, भोगने में डूबे हैं। सो मच पेन जो है भगवान ले रहे, ले रहे हैं हम लोगों के लिए कि हम लोग शुद्ध हो पाएँ और यहाँ से जा पाएँ। लेकिन हमें जगत इतना अच्छा लगने लग जाता है, यहाँ पे हमारी ऐसी अटैचमेंट डेवलप हो जाती है कि हम यहीं पर सड़ने के लिए तैयार रहते हैं। Is coming so many times, कह रहे हैं कि इस असंख्य हैं, गणना भी नहीं कर सकते हम, इतने अवतार है मनवंतर। उनके स्रोत के विषय में मुझसे सुनो। ब्रह्मार एक दिन आये चौदह मनवंतर, चौदह अवतार तहाँ करे ना ईश्वर। ब्रह्मा के एक दिन में चौदह मनु बदलते हैं और उनमें से प्रत्येक मनु के शासनकाल में पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान का एक अवतार प्रकट होता है। अब आप सोच लीजिए, हम्म, यानी कि एक ब्रह्मा जी के एक साल में तीन सौ पैंसठ इंटू चौदह भगवान के अवतार हो रहे हैं। अब उसमें एक सौ सालों में कितने अवतार होंगे आप सोच सकते हैं। ब्रह्मा की वायु के एक वर्ष में पाँच हजार चालीस मनवंतर अवतार, सौ सालों में पाँच लाख चार हजार मनवंतर अवतार। ये केवल मनवंतर हैं, बीच में लीला अवतार तो होंगे ही, बीच में युगा अवतार तो होंगे ही। हम्म? तो इतने अवतार हैं, एक ही पर्पस है, कैसे जीवात्मा को समहाउ अट्रैक्ट किया जाए। हम्म? चौदह एक दिन मासे चारि शत बीस, ब्रह्मार वत्सरे पंच सहस्त्र चालीस। तो इस प्रकार ब्रह्मा जी एक दिन में चौदह मनवंतर होते हैं, एक मास में चार सौ बीस, एक वर्ष में पांच हजार चालीस अवतार। शतेक वत्सर हय जीव जीवन ब्रह्मार पंच लक्ष चारि सहस्त्र मनवंतर मनवंतरावतार। ब्रह्मा के एक सौ वर्ष के जीवन में कुल पांच लाख चार हजार मनवंतर अवतार होते। अनंत ब्रह्मांड ये छे करह गणन महाविष्णु एक श्वासे ब्रह्मार जीवन। और एक ब्रह्मांड की बात हो रही है, एक ब्रह्मांड के एक ब्रह्म, एक, एक ब्रह्मा जी के कितने मनवंतर, कितने ब्रह्मांड है, अनंत ब्रह्मांड है। जैसे कि सूर्य की किरणों में वो छोटे छोटे कण उड़ते हुए दिखते हैं, इतने ब्रह्मांड हैं, वो भी असंख्य है। अब उस सब के अंदर एक ब्रह्मा है, उस सब के अंदर मनु मनवंतर है, कितने अवतार हो गए। अतः असंख्य ब्रह्मांडों में कितने मनवंतर अवतार होंगे, इसकी केवल कल्पना की जा सकती है। इतने सारे ब्रह्मांड तथा ब्रह्मा महाविष्णु के एक श्वास काल तक ही विद्यमान रहते हैं। तो ये भगवान की पोजीशन का हमें पता चल रहा है। बट बीइंग एट सच अ ऐसी पोजीशन पे होने के बावजूद जिसमें हम कितने नगण्य हम सोच सकते हैं भगवान के लिए। देखिए, हमारे घर के अंदर कई सारी चींटियां चल रही होती हैं, कई सारे मच्छर होते हैं, कभी आपने उनकी केयर के बारे में सोचा है? हाँ, छोटे मोटे कीड़े हैं पूरे घर में, कितने कीड़े होंगे हमारे घरों में? अनंत कीड़े होंगे, छोटे छोटे, कई तो दिख ही नहीं रहे हैं। क्या उनके खाने के लिए उनका डिनर, ब्रेकफास्ट, लंच, उनके लिए कुछ और व्यवस्था, पानी की व्यवस्था हमने करी है? लोग कुछ कबूतरों के लिए कुछ दाने डाल देते हैं, है ना, कुछ कुछ कर देते हैं, लेकिन कितने कीड़े हैं हमारे पास, है ना, क्योंकि वो दिखते तक नहीं है तो कोई इमोशन नहीं है हमारे लिए, उनके लिए, हमारे हृदय में। अब सोचिए, भगवान जब सांस को छोड़ते हैं तो ब्रह्मांड निकलते हैं। ब्रह्मांड कह रहे हैं उसको हम, ब्रह्मांड, चौदह प्लेनेटरी सिस्टम, पृथ्वी की बात नहीं कर रहे। हम्म? उस चौदह प्लेनेटरी सिस्टम में एक किसी ग्रह के अंदर, किसी एक शहर के अंदर, आ, हम यहाँ कहीं पर कीड़े से भी निम्न हैं, देखा जाए तो दिख भी नहीं पा रहे होंगे हम, उसके बारे में भी भगवान चिंता कर रहे हैं। दिस इज द डिफरेंस. ऐसे व्यक्ति के बारे में जो जिसका एग्जिस्टेंस ना के बराबर है, ना ही है हम लोगों का एग्जिस्टेंस देखा जाए तो, जिसके सांस से ब्रह्मांड निकलते हों, हाँ, वो भी एक एक ब्रह्मांड के अंदर एक एक जीव के बारे में इतना चिंता कर रहे हैं, हम्म, उसको वापस ले जाने के लिए इतनी मेहनत कर रहे हैं। लेकिन हम वो इतना छोटा होने के बावजूद भी हमारे अंदर इतना अहंकार, आ गया है, इतना भोगने की इच्छा आ गई है कि हम अपने को बर्बाद करे जा रहे हैं। महाविष्णुर निश्वासेर नाहिक प्रयत्न एक मनवंतरावतार तारेर देख लेखार अनंत देव। महाविष्णु के निश्वासों की कोई सीमा नहीं है। जरा देखो ना, केवल मनवंतर अवतारों को बतलाना या लिखना कितना दुष्कर है। स्वाम्भुव यज्ञ स्वाम स्वायंभुवे यज्ञ स्वरारोचिषे विभुनाम औचत औतन्मे सत्मे सेन तामसे हरि अभिधान। स्वयंभू मनुवंतर में अवतार का नाम यज्ञ है। तो ये मनवंतर है। मनवंतर में एक मनु विशेष लीड करता है। उस मनु का अव अंतराल, उस मनु का कार्य करने का जो समय है, जैसे एक सरकार है, पाँच साल के लिए आती है, सरकार का एक प्रधानमंत्री होता है, उसी तरह से मनवंतर में एक लीडर होता है, समझ लीजिए। जैसे कि इस मनवंतर में बता रहे हैं, ये प्रथम मनवंतर में स्वयंभू मनु बने इस दिन के, एक दिन के, इस दिन के पहले मनवंतर, जिस जो दिन ब्रह्मा जी का चल रहा है, जिसमें हम हैं, ये सातवां मनवंतर चल रहा है। ये पहले मनवंतर में कौन आए? स्वयंभू मनु। हाँ, उन उसमें जो भगवान का मनवंतर अवतार आया उसका नाम था यज्ञ। स्वारा स्वारोचिष मनवंतर में उनका नाम है विभू। औत्तम मनवंतर में उनका नाम है सत्यसेन। तथा तामस मनवंतर में उनका नाम है हरि। हम्म? तो इस प्रकार से अलग अलग मनवंतरों के नाम दिए हैं। चार मनवंतरों के बारे में बताया गया, उसमें कौन कौन से आए। ये ब्रह्मा जी के दिन में, आज का दिन जो चल रहा है ब्रह्मा जी का टुडे, जिसमें हम हैं। रेवते वैकुंठ चाक्षुष याचित वैवस्वते वामन सावर्ण्य सार्वभौम दक्ष सावर्ण्य ऋषभ गणन। रेवत मनवंतर में अवतार का नाम वैकुंठ है और चाक्षुष मनवंतर में उनका नाम अजीत है और वैवस्वत मनवंतर में उनका नाम वामन है। हुँ? तो वैवस्वत मनु मनवंतर इस वक्त इस वक्त चल रहा है। वैवस्वत मनवंतर इस वक्त चल रहा है। तो यानी कि आप ये समझ लीजिए कि ब्रह्मा जी का आधा दिन बीत चुका है। चौदह मनवन चौदह मनु में से सात मन सातवां चल रहा है। तो ये आफ्टरनून हो रही है इस वक्त ब्रह्मा जी की। बस आधा और समय बचा, उसके बाद समाप्त। और सावर्ण्य मनवंतर में उनका आगे वाला भी बता रहे हैं, अगला मनवंतर में उनका नाम होगा सार्वभौम और दक्ष सावर्ण्य मनवंतर में उनका नाम होगा ऋषभ। फिर है ब्रह्म सावर्ण्य विश्वक्सेन धर्म सेतु धर्म सावर्ण्य रुद्र सावर्ण्य सुधामा योगेश्वर देव सावर्ण्य। ब्रह्म सावर्ण्य मनवंतर में अवतार का नाम है विश्वक्सेन और धर्म सावर्ण्य मनवंतर में धर्म धर्म सेतु, रुद्र सावर्ण्य मनवंतर में सुधामा और देव सावर्ण्य में योगेश्वर।
इंद्र सावर्ण्य बृहद भानु अधि अभिधान यही चौदह मनवंतर चौदह अवतार नाम। इंद्र सावर्ण्य मनवांतर में अवतार का नाम है बृहद भानु, और इस प्रकार इन चौदह मनवंतरों में चौदह अवतारों के ये नाम हैं। हम्म। तो ये हमारे शास्त्र सारी गणना, सारी कैलकुलेशन सब कुछ पहले से मिलता है, हम्म, लेकिन फिर भी संसार में लोग न्यूज़पेपर पढ़ने में ज़्यादा एक्साइटेड होते हैं। आज की ताज़ा खबर ये देखिए, यहाँ पर न केवल पुराने अवतारों के बारे में बल्कि आगे आने वाले अवतारों के बारे में पहले से बता दिया गया है। युगावतारे विशुन सनातन सत्य त्रेता द्वापर कली युगेर गणनन। अब सुनिए मुझसे, युग अवतारों के विषय में सुनिए। हाँ, सर्वप्रथम चार युग हैं, सतयुग, त्रेता युग, द्वापर युग और कलयुग। अब युग, युगों में भी अवतार है, बताइए ये तो कितने हो गए, तो, तो और ज़्यादा हो गए, क्योंकि एक मनवंतर में 71 युगा साइकिल होते हैं। सोचिए <coughs> अभी हम कह रहे थे कि एक मनवंतर में एक अवतार, अब हम कह रहे हैं <laughs> उतने युगों, जितने युग हैं उतने अवतार। अब इनकी गणना कितनी बढ़ गई। शुक्ल रक्त कृष्ण पीत क्रमे चारी वर्ण, चारी वर्ण धरी कृष्ण करे न युग धर्म। चारों युगों में, यानी कि सतयुग में, त्रेता में, द्वापर में, कलयुग में भगवान चार रंगों में अवतरित होते हैं। ये श्वेत, लाल, काले तथा पीले, ये रंग विभिन्न युगों के अवतार हैं। हर युग में एक मनवंतर में, जैसा हमने बताया, 71 टाइम्स युगा साइकिल होते हैं। युगा साइकिल यानी कि <clears throat> 71 मल्टीप्लाइड बाई 4, इतने युग हो गए, हाँ, उतने अवतार हो गए एक मनवंतर में। ऐसे आस्वन वर्णास्त्रियो ह्रास्य गृहिणो गृहतोनु युगम तनु शुक्लो रक्तस्तथा पीत इदानी कृष्णम कृष्णा कृष्णताम गता। इस बालक के पहले तीन रंग हो चुके हैं। हाँ, कौन से बालक के? ये गर्ग मुनि बोल रहे हैं। हाँ, हम सुनते हैं इसको श्रीमद् भागवत में। गर्ग मुनि ने छुप कर भगवान कृष्ण का नामकरण संस्कार किया। हाँ, क्यों किया छुप कर? क्योंकि गर्ग मुनि जो थे वो कंस के उसके उसमें राज्य के ऑफिशियल ऑफिशियल वो थे, वासुदेव के, सॉरी वासुदेव के ऑफिशियल वो थे, पुरोहित कह लीजिए। अब वासुदेव के पुरोहित नंद बाबा के यहाँ पे क्या कर रहे हैं? अगर कंस को ये समझ में आ गया हाँ कि एक व्यक्ति है जिसका गोकुल में गर्ग मुनि ने नामकरण किया है, तो वो समझ जाएंगे कि ये वासुदेव का ही पुत्र है और कंस को सारा रहस्य पता चल जाएगा।
इसलिए गर्ग मुनि ने छुप छुप कर गायें जहाँ रखते हैं घर के नीचे, गायों को रखने की जगह जो होती है, उसमें जाकर भगवान का नामकरण संस्कार किया, कृष्ण बलराम का। हम्म, तो उस समय ये बोल रहे हैं नंद बाबा को कि इस बालक के पहले भी हो चुके हैं, ये पहले ये असाधारण बालक है, पहले तीन रंग का हो चुका है। अब वो समझ गए थे कौन है, जो विभिन्न युगों के लिए संस्तुत ये रंगों के अनुसार थे। पहले श्वेत, लाल, पीला तथा पीला, किंतु अब उसने श्याम रंग धारण किया है। हम्म, तो इस प्रकार से युग अवतारों के बारे में बता रहे हैं। कृते शुक्ल चतुबाहु जटिल वल्कल अंबर कृष्ण अजीन उपवीत अक्षान विभ्रत दंड कमंडलु। सतयुग में भगवान का शरीर श्वेत रंग का था, उनके चार हाथ थे, सिर पर जटाजूट था, वे वृक्ष की छाल पहनते थे और काला मृग जन्म धारण किए थे। वे उपवीत जनेऊ पहने थे और गले में रुद्राक्ष की माला धारण किए थे। वे दंड तथा कमंडलू लिए थे और ब्रह्मचारी थे। फिर त्रेता में त्रेता त्रेतायाम रक्तवर्णोसो चतुर्बाहुस्त्री मेखला हिरण्यकेशस्त्रस्यात्मा स्त्रुक स्त्रुक स्त्रुव आदि उपलक्षण। त्रेता युग में भगवान का शरीर रक्त रमण का था, उनकी चार भुजाएं थी, उदर में तीन विशिष्ट रेखाएं थी और उनके केश सुनहरे थे। उनका स्वरूप वैदिक ज्ञान को प्रकट करने वाला था और वे यज्ञ के सम चमक चम्मच स्त्रुक स्त्रुआ आदि चिन्हों को धारण किए हुए थे। सत्ययुगे धर्म ध्यान कराए शुक्ल मूर्ति धरी, कर्दम के वर दिला ये हूँ कृपा करी। शुक्ल अवतार के रूप में भगवान ने धर्म तथा ज्ञान ध्यान की शिक्षा दी। उन्होंने कर्दम मुनि को आशीर्वाद दिया और इस तरह उन्होंने अपनी अहेतु की कृपा प्रदर्शित करी, हम्म, कपिल मुनि के रूप में। हम्म, तो ये श्वेत रूप में बता रहे हैं इसको, ये सतयुग की घटना है। कृष्ण ध्यान करे लोक ज्ञान अधिकारी, त्रेतार धर्म यज्ञ कराए रक्त वर्ण धरी। सतयुग में लोग सामान्यतः आध्यात्मिक ज्ञान में अग्रसर होते थे और कृष्ण का सहज ही ध्यान कर लेते थे। त्रेता युग में लोगों का वृत्तिपरक कार्य बड़े बड़े यज्ञ को संपन्न करना था। भगवान ने रक्त वर्ण धारण करके इसे प्रोत्साहित किया। तो त्रेता ये तो वही बता रहा है कि कौन से युग में कौन सा भगवान को प्राप्त करने का प्रोसेस है। सतयुग में ध्यान, मेडिटेशन, कई हजारों सालों तक लोग मेडिटेट करते थे, कर पाते थे। अब हम आंखें बंद करते हैं तो हमारे ध्यान में इंद्रिय तृप्ति की वस्तुएं आ जाती हैं, हम्म, हमारी अटैचमेंट की वस्तुएं आ जाती हैं जो कि हमारे पतन का कारण बनती हैं। लेकिन उस वक्त लोग क्या करते थे, भगवान का ध्यान कर पाते थे। तो उसके बाद में क्या हुआ, त्रेता युग में जो भगवान का रक्त वर्ण आया, उन्होंने यज्ञ को संपन्न किया कि इस युग में यज्ञ किया जाए, सम एंगेजमेंट। यज्ञ में भगवान की मुख में यानी कि अग्नि के रूप में भगवान को बुलाया जाता था और उसमें अपना सेक्रीफाइस, अपना बलिदान दिया जाता था। हमारे पास जो है उसको अर्पित करने की भावना पैदा की जाती थी। कृष्ण पदार्चन हय द्वापर रे धर्म, कृष्ण वर्णे कराए लोके कृष्णार्चन कर्म। द्वापर युग में कृष्ण को वृत्तिपरक कार्य, कृष्ण के चरण कमलों का पूजन करना था।
हाँ, तो द्वापर युग में लोगों को, लोगों ने समझा कि अब भगवान, हाँ, की विग्रह की सेवा कैसे करी जाए, हम्म, जिससे भगवान से हम डायरेक्टली समझ पाएँ। हाँ, विग्रह से हम जैसी विग्रह को देखते हैं तो भगवान की अनुभूति होती है। हाँ, क्योंकि बहुत ही उन्नत स्थिति में आ, किसी व्यक्ति के सामने होने पर ही उससे प्यार नहीं होता है, किसी व्यक्ति के ना होने पर भी उससे हमारा समर्पण बना रहता है, सेवा भाव बनी रहती है, है ना। लेकिन जब इतना डेवलप नहीं होता है तो उस व्यक्ति विशेष की सामने आवश्यकता होती है, तो विग्रह रूप में हाँ, वी, वी, हम उसको उस भाव को डेवलप करने का प्रयास करते हैं। तो विग्रह पूजन आया। अतः भगवान कृष्ण ने श्याम वर्ण धारण करके लोगों को प्रोत्साहित किया कि वह उनकी पूजा करें, और उस वर्ण में भगवान के साक्षात विग्रह की पूजा हुई। और भगवान के जाने के बाद उनके जो पदार्थ के विग्रह बने जिसमें प्राण डाले गए, उनकी पूजा हुई। द्वापरे भगवान श्याम पीत वासा नियायुध निजायुध श्रीवत्सादि भिरंकेश लक्षण रूप लक्षिता। द्वापर युग में भगवान श्याम वर्ण के साथ प्रकट होते हैं, वे पीताम्बर व्रत धारण किए रहते हैं, वे अपने आयुध लिए रहते हैं और कौस्तुभ मणि श्रीवत्स चिन्ह से सुशोभित हैं। उनके लक्षणों का वर्णन इस रूप में किया जाता है। यह भी भागवत से लिया गया। श्याम रंग रंग एकदम काला नहीं होता है, हाँ, जनरली बताया गया है गहरा नीला रंग होता है, हाँ, जैसे कि बादल का रंग होता है, उस तरह का ये रंग होता है। काला तो हम, हमें, हमारे पास ऐसा रिप्रेजेंटेशन नहीं है उस रंग का, हाँ, ऐसे पत्थर भी नहीं आते, इसलिए उस तरह का रंग बना देते हैं। हुँ? इसका उल्लेख हुआ है शास्त्रों में, विष्णु पुराण इत्यादि में। नमस्ते वासुदेवाय नमस्ते संकर्षणाय च प्रद्युम्नाय निरुद्धाय तुभ्यं भगवते नमः। मैं उन पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान को सादर नमस्कार करता हूँ जिन्होंने वासुदेव, संकर्षण, प्रद्युम्न, अनिरुद्ध के रूप में अपना विस्तार किया। तो ये स्तुति गा रहे हैं Srimad Bhagavatam से। यही मंत्र द्वापरे करे कृष्णार्चन, कृष्ण नाम संकीर्तन कलियुगेर धर्म। और इस मंत्र से लोग ने द्वापर में कृष्ण की पूजा करी, हाँ, जो अभी अभी हमने पढ़ा। लेकिन कलयुग में लोगों का वृत्ति पर कर्म है, धर्म क्या है? कृष्ण के पवित्र नाम का सामूहिक कीर्तन करना। कृष्ण नाम संकीर्तन कलियुगेर धर्म, ऐसा स्वयं कृष्ण बता रहे हैं सनातन गोस्वामी को। फिर कौन से मत की आवश्यकता है, है ना? जब स्वयं कृष्ण ही आके आपको बताएं कि मेरी पूजा ऐसे करी जाए, तो फिर हम क्यों सोच रहे हैं कि ये किया जाए या वो किया जाए, क्या बेहतर है क्या बेहतर नहीं है। स्वयं बता रहे हैं कृष्ण नाम संकीर्तन कलियुगेर धर्म। ये, ये जो संकीर्तन कैसे होता है? संकीर्तन संग में होता है ना, संग कीर्तन, it is not alone. हाँ, इसलिए हम लोग संग में कीर्तन करते हैं, हम जप भी संग में ही करने का प्रयास करते हैं, है ना। उसके बाद कीर्तन निकालते हैं।
तो ये धर्म है कलयुग का, इसको, इसका कीर्तन करना। हे राजन, श्रीमद् भागवत में बताया गया कली दोष निधे राजन, एक और श्लोक बता रहे हैं भागवत से कि अस्ति एक महागुना कीर्तनादेव कृष्ण से मुक्त संग परम विजय। हे राजन, कलयुग में बहुत सारे दोष हैं। हम लोग कई बार डीमोरलाइज हो जाते हैं, बड़े परेशान हो जाते हैं कि कैसा कलयुग आ गया है, घोर कलयुग आ गया, क्या होगा इस संसार का, न, खत्म हो जाएगा, सब बर्बाद है, सब चारों तरफ अनैतिकता है, इत्यादि इत्यादि। लेकिन बता रहे हैं ये बात तो मैं मानता हूँ ऐसा है, लेकिन एक बहुत बढ़िया बात भी है कि जो लाइफ का अल्टीमेट पर्पस है उसको प्राप्त करना आसान है। हुँ? तो वही तो बहुत अच्छी बात हो गई। अगर कष्टों को झेलते हुए, बुराइयों को झेलते हुए हम भगवान को आराम से पा सके तो क्या कौन सा घाटे का सौदा है। इसलिए ऑल्दो युगा की हालत जो है बड़ी ख़राब है समय की, लेकिन केवल भगवान के नाम लेने से, कीर्तन करने से हम भगवान को प्राप्त कर सकते हैं। हुँ? तो इसके प्रोसेस को आसान बना दिया गया। और कलयुग में हरे कृष्ण महामंत्र के द्वारा कृष्ण की पूजा की जाती है। प्रभुपाद कह रहे हैं कि हम जब पूजा कैसे करी जाती है, क्या बोल के, हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। इस प्रकार हम भगवान को ऑफरिंग करते हैं। इस आंदोलन का प्रसार करने के लिए भगवान कृष्ण साक्षात चैतन्य महाप्रभु के रूप में प्रकट हुए। इस पूजा विधि को समझाने के लिए स्वयं खुद ही आए, कैसे पूजा करी जाए। हम्म? तो उन्होंने खुद करके दिखाया। इसका वर्णन अगले श्लोक में हुआ। पीतवर्ण धरी तबे कैला प्रवर्तन प्रेम भक्ति दिला लोके लैया भक्तगण। अपने निजी भक्तों के साथ पीत सुनहला वर्ण धारण करके भगवान कृष्ण कलयुग में हरिनाम संकीर्तन अर्थात हरे कृष्ण मंत्र के कीर्तन का प्रचार करते हैं। इस तरह वे सामान्य जनता को कृष्ण प्रेम लाकर देते हैं। अब ये तो चैतन्य महाप्रभु ने अपने बारे में ही बता दिया। और सामने सनातन गोस्वामी बैठे हैं जो कि एकदम इंटेलिजेंट ब्राह्मण है, बिल्कुल सरेंडर्ड ब्राह्मण है। हाँ, उनके सामने बताएंगे तो समझ ही जाएंगे वो, वैसे तो पहले ही समझ चुके थे। तो बता रहे हैं कि, कि खुद ही उनका, उनका जो भगवान चैतन्य महाप्रभु का रंग कैसा था, पीत था। हम्म? कहते हैं जैसे कि राधा रानी का वर्ण है उसी वर्ण को उन्होंने धारण किया था। हम्म? तो अपने निजी भक्तों के साथ पीत सुनहला वर्ण धारण करके भगवान कृष्ण कलयुग में क्या करेंगे, हरि नाम संकीर्तन करेंगे, हरे कृष्ण महामंत्र का प्रचार भी करेंगे और सामान्य जनता को, सामान्य जनता को कृष्ण प्रेम ला कर देंगे। यानी कि वो ये नहीं देखेंगे कि ये इसने कितने साल तपस्या करी है, इसने कौन से पुण्य कर्म किए हैं, वो जबरदस्ती जाके सबको दे देंगे। इसलिए उनको महावदान न्याय कहते हैं। अक्सर <clears throat> आ, इसको एक हाई वो माना जाता था, लोगों को दीक्षा मिलती थी, लोग अपना नाम नहीं बताते थे कि हमें ये नाम करने को बुलाया, नहीं नहीं, नहीं मना किया, मना किया है, है ना, छुपाया जाता था। इसको बड़ा बहुमूल्य माना जाता था। Only eligible people will get it. अब कोई है, अब एलिजिबिलिटी कोई नहीं है, कोई भी नहीं है वास्तव में। मैं तो कहूँगा कि श्रद्धा भी एलिजिबिलिटी नहीं है, क्योंकि जब नगर संकीर्तन होता है तो अश्रद्धालु व्यक्ति के कान में भी हरिनाम जाता है। हाँ, यानी कि श्रद्धा भी नहीं है, लेकिन हाँ आगे बढ़ने के लिए उसको श्रद्धा की आवश्यकता पड़ेगी।
लेकिन खाली नाम जाने से भी तो उसके अंदर सुकृति आ जाती है। तो अश्रद्धालु को भी दे रहे हैं, हर किसी को दे रहे हैं। धर्म परिवर्तन करे व्रजेंद्र नंदन, प्रेमे गाए नाचे लोक करे संकीर्तन। नंद महाराज के पुत्र ये वही हैं, ये वही भगवान कृष्ण हैं जिन्होंने कलयुग में क्या किया है, पीत वर्ण धारण किया है और धर्म स्थापित किया है हरिनाम का। वे कीर्तन करते हैं, भावावेश में नाचते हैं और इस तरह समस्त जगत सामूहिक संकीर्तन करता है, जैसा कि आज की डेट में आप देख रहे हैं, सारा जगत सामूहिक कीर्तन कर रहा है। कृष्ण वर्ण तृष्णा कृष्ण संगोपासांग पसांगास्त्र पार्षदम यज्ञै संकीर्तना प्रायेर यजंति ही सुमेधसा। फिर से श्रीमद् भागवत में बोला गया, देखिए कि कलयुग में जो बुद्धिमान व्यक्ति हैं वो कृष्ण के नाम का निरंतर गान करने वाले भगवान के अवतारों की पूजा करने के लिए संकीर्तन करते हैं। बिल्कुल क्लियर लिखा गया कि जो इंटेलिजेंट व्यक्ति हैं वो हरे कृष्ण का कीर्तन करेंगे। अगर आप शास्त्रों को मानते हैं, अगर आप शास्त्रों को मानते हैं कि सारे संसार में कई जगह पर एटलीस्ट भागवतम पर कथा चलती है, हाँ चाहे इस्कॉन की नहीं चलती है लेकिन भागवतम तो हर कोई कराता है। उसी भागवतम में ये बताया जा रहा है कि जो इंटेलिजेंट लोग हैं, हाँ वो वो क्या करेंगे, भगवान के नाम हाँ, संकीर्तन करेंगे। कृष्ण वर्ण तुषा कृष्णम संगोपासंगास्त्र पार्षदम यज्ञ संकीर्तना, संकीर्तन यज्ञ को करेंगे, वो ही क्या है, सुमेधसा है। जो इसको करेंगे वो उनकी बुद्धि अच्छी है, दे आर इंटेलिजेंट बीइंग. तो यहाँ से पता चलेगा कि कौन इंटेलिजेंट है वास्तव में। जो संकीर्तन करता है, जो नाम कीर्तन करता है, वो इंटेलिजेंट है। लेकिन फिर भी लोग भागवतम पढ़ते हैं लेकिन भागवतम के सार को नहीं जानते हैं कि भागवतम भी यही बता रही है कि कलयुग में आप संकीर्तन कीजिए। और भगवान के अवतार की पूजा करने के लिए संकीर्तन करते हैं, यद्यपि उनका वर्ण श्याम नहीं है। तो अब भगवान की पूजा का कौन सा प्रोसेस बता रहे हैं? कृष्ण नाम का कीर्तन हम लोगों को बताना चाहते हैं लेकिन लोग बदलना नहीं चाहते हैं। वो कह रहे हैं नहीं जी, पहले उन वाली देवी की पूजा करते हैं, फिर इस वाले देवता की पूजा करते हैं, फिर उनको अगरबत्ती जगाते हैं, पूरा दिन उसमें एक घंटा निकल जाता है, तो जप के लिए एक माला कर पाते हैं हम लोग। जबकि मेन प्रोसेस हमारा जप कीर्तन है। इसलिए हम कहते हैं कि जप नहीं छोड़ना चाहिए। ऑल तो प्रभुपाद के प्रोसेस में आरती जो है, मॉर्निंग आरतियाँ वगैरह सब कुछ सारा प्रोसेस है, लेकिन यदि कोई समय के कारण किसी भी कारण से अगर कुछ चीज़ छोड़ना हो तो हम जप नहीं छोड़ सकते हैं, हम बाकी चीज़ों को फिर भी छोड़ सकते हैं। छोड़ना तो कुछ भी नहीं है, प्रोसेस तो पूरा ही करना है, लेकिन द फर्स्ट प्रायोरिटी किसकी रहनी चाहिए, जप की रहनी चाहिए हमारे जीवन में। कैसे हम उसको सोते हुए ना करें। ये बहुत दुख होता है जब हम देखते हैं कि भक्त लोग सोते हुए जप कर रहे हैं, आ, उसमें कोई प्रयास नहीं कर रहे हैं, उसके लिए कोई प्रयास नहीं कर रहे हैं, दिन ब दिन बीतता जा रहा है, सोते हुए जप कर रहे हैं, अपने जप की आवाज़ को सुन नहीं रहे हैं, तो कैसा कैसी पूजा है? इट इज़ लाइक कि मैं आरती कर रहा हूँ और मेरा ध्यान कहीं और पर है, आज मुझे ऑफिस में कहाँ जाना है। It's same. पूजा कैसे होनी चाहिए? मन फोकस हो गया होनी चाहिए ना, मन और बुद्धि से। मन भी नहीं है पूजा में, बुद्धि भी नहीं है, मैकेनिकली हाथ घूम रहा है, वैसे ही मैकेनिकली जपा बीट्स पर हाथ घूम रहा है। इसलिए इट्स अ पूजा, ये भगवान की पूजा है, समझिए, यही तरीका है पूजा करने का।
कितना सीरियस हमें होना चाहिए, इसके लिए हमें अपनी दिनचर्या को बदलना चाहिए। हाँ, जब दिन पूरा चालू हो जाएगा, सारे स्कूटर, गाड़ियाँ, लोग, काम वाले, हर चीज़ आने जाने लग जाएंगे, तब कहाँ आप शांतिपूर्वक जप कर पाएंगे दिन में, है ना। एकांत कहाँ मिलेगा आपको जप करने का? एकांत का मतलब हमने पहले बताया था, जहाँ सब लोग एक ही पर्पस पे लगे हुए हैं। मॉर्निंग में सब लोग बैठ के जप ही कर रहे हैं तो एकांत हो गया। There is only one purpose, doing japa. But दिन में सबके अलग अलग पर्पस हो गए। हम्म, किसी के लिए उस वक्त घर इंपॉर्टेंट हो गया, किसी के लिए प्रसाद बनाना इंपॉर्टेंट हो गया, किसी के लिए झाड़ू पोंछा इंपॉर्टेंट हो गया, बहुत सारे काम चालू हो गए। ऐसे में बहुत सारी डिस्टर्बेंस होती है इस पूजा के प्रोसेस में। इसलिए इस पूजा के प्रोसेस को क्यों नहीं हम मॉर्निंग में करते हैं? क्या हमारे लिए नींद इतनी इंपॉर्टेंट है? क्या हमारे लिए पुराने पूजा करने के तरीके इतने इंपॉर्टेंट है? जब शास्त्र बता रहे हैं कि यही पूजा है इस संसार की, क्यों नहीं हम छोड़ पा रहे हैं? हम लोग भी तो करते थे, कई प्रकार के अनुष्ठान, कई प्रकार की चीज़ें करते थे, उससे हमारा समय चला जाता था, जप पे समय नहीं जाता था। हुँ? तो ये है चक्कर। यहाँ बता रहे हैं कि आ, वही सुमेधसा लोग क्या करेंगे, कृष्ण का निरंतर गान करके भगवान की पूजा करेंगे। यद्यपि उनका वर्ण श्याम नहीं है, किंतु वे साक्षात कृष्ण हैं, उनके साथ उनके पार्षद हैं, सेवक हैं, अस्त्र और विश्वस्त्र संगी भी रहते हैं। आरती न युगे ध्यानादि दिते यही फल हया, कली युगे कृष्ण नामे सही फल पाया। अन्य तीन युगों में, यानी कि सतयुग में, त्रेता में, द्वापर में लोग विभिन्न प्रकार के आध्यात्मिक कार्य करते हैं। इस प्रकार उन्हें जो फल मिलता है, कलयुग में वही फल केवल हरे कृष्ण महामंत्र का कीर्तन करके प्राप्त हो जाता है। हम्म, इसलिए बता रहे हैं, इसी पे फोकस करना चाहिए। आगे बता रहे हैं, कले दोष निधे राजन अस्ते को महागुणा कीर्तना देव कृष्ण से मुक्त संगम परम भजेत। हे राजन, जो अभी हमने सुना था, कलयुग में बहुत सारे दोष हैं, लेकिन बहुत बड़ा गुण है कि केवल हरे कृष्ण के कीर्तन से व्यक्ति भवबंधन से मुक्त हो सकता है। ये भी भागवत से लिया गया। कीर्ते यद यावतो या, यायतो विष्णुं त्रेतायाम यजतो मखे द्वापरे परिचर्यायाम कलौ तद्धरि कीर्तनात्। फिर से श्रीमद् भागवत से बारहवें कैंटो से बोला गया, फिर से कंफर्म करने को कि सतयुग में विष्णु का ध्यान करें, त्रेता युग में यज्ञ करना है, द्वापर में भगवान के चरण कमलों की सेवा करनी है, हाँ, उनकी विग्रह सेवा करनी है, उन उसे कलयुग में हरे कृष्ण महामंत्र के कीर्तन द्वारा ये सारे का फल पाया जा सकता है। तो कलयुग में क्या करना है? हरे कृष्ण का कीर्तन करना है, उसका जप करना है। ऐसा नहीं है कि जप करने के लिए अलग मंत्र है और कीर्तन करने के लिए अलग मंत्र है। कई कई संप्रदाय ने ऐसा बना लिया है हुँ? कि कीर्तन तो हम कुछ और करेंगे, जप इसका करेंगे। यहाँ शास्त्रों में ऐसा नहीं बताया जा रहा है ना, शास्त्रों में बताया जा रहा है उसी मंत्र का जप है और उसी मंत्र का कीर्तन है। ये कहाँ बताया गया कि कीर्तन किसी और मंत्र का करना है, जप किसी और, ऐसा तो नहीं देखते हम कहीं भी लिखा हुआ, एक भी श्लोक में ऐसा नहीं लिखा हुआ। इसलिए वो उसी का कीर्तन करना है। हम लोग बीच बीच में देखिए कथाएं भी सुनते हैं, वैष्णव गीत भी गाते हैं, और ये सारी चीजें किस लिए? मूड को सेट करने के लिए, किस भाव से कीर्तन किया जाए उसको दिमाग में सेट करने के लिए, चेतना के लिए। लेकिन मुख्यतः हरिनाम संकीर्तन होना चाहिए, मुख्य विशेष फोकस उसी पर होना चाहिए।
यद ध्यायतो विष्णु, मनुष्य को भगवान विष्णु या भगवान कृष्ण का ध्यान करना होता है, किंतु तथाकथित ध्यानी शास्त्रों का संदर्भ लिए बिना ही निर्विशेष वस्तुओं को लक्ष्य बना लेते हैं। हाँ, बोला गया कि विष्णु का ध्यान लगाएं, वो ध्यान में पता नहीं किसकी चीज का ध्यान लगा लेते हैं, निर्विशेष विराट रूप का जब ध्यान लगाने लगते हैं। जिनके मन भगवान में के अव्यय निर्विशेष पहलू पे आ सकते हैं, उसके लिए प्रगति कर पाना बड़ा दुखीदायी है, दुखदायी है, गीता में लिखा है। इसलिए ध्यान करना है तो भगवान का, और कलयुग में वो ध्यान करने का तरीका है उनके नामों का संकीर्तन कीर्तन करके। ध्यायन कृते यजन यज्ञ स्त्रिया तायाम द्वापरे अर्चयम यदा यदाप्नोति तदाप्नोति कलौ संकीर्तिया केशवम। हम्म, अब ये फिर से बता रहे हैं कि सतयुग में ध्यान करना, त्रेता में यज्ञ करना, द्वापर में कृष्ण के चरणों की पूजा करना से जो फल मिलता है वो कलयुग में केवल केशव के गुणगान से ही मिल जाता है। कलिम सभा जयंतयार्य गुणाज्ञा सार भागिना यत्र संकीर्तनैव सर्वस्वार्थो अभिल अभिलभयते। जो लोग, ये भागवत से लिया गया, जो लोग उन्नत हैं, बड़े योग्य हैं तथा जीवन के सार में रुचि रखते हैं, फोकस है उनका कि भैया पर्पस बताओ, पहले करना क्या है ये बताओ, क्यों करें ये काम को, इस पे फोकस करते हैं, जीवन का सार क्या है, वे कलयुग के सद्गुणों को जानते हैं। ऐसे लोग कलयुग की पूजा करते हैं क्योंकि इस युग में हरे कृष्ण महामंत्र के कीर्तन से मनुष्य आत्मज्ञान में प्रगति कर सकता है और जीवन का लक्ष्य प्राप्त कर सकता है। हम्म, तो कितना इंपॉर्टेंट है ये, हाँ, ये कलयुग, खासतौर पे जब इसमें भगवान अभी अभी गए हों, है ना, इसी द्वापर से तो इसी द्वापर में अभी जो द्वापर गया है, इसी द्वापर में कृष्ण गए हैं, इसी वाले द्वापर में, इसी वाले कलयुग में चैतन्य महाप्रभु गए हैं। तो ये कितना इस वक्त कितना लाइव है ये सब कुछ। अभी तक वो लीला स्थलियां तक हम देख सकते हैं जहाँ पर कृष्ण ने अवतार लिया, लीलाएं करी। हाँ, कोई ज़्यादा तो नहीं है ना ये समय, five thousand years is not a big, I mean कोई बहुत बड़ा समय नहीं होता है। कई सारे पेड़ जो हैं दस हज़ार साल जी ले जाते हैं आराम से, बहुत बड़ा समय नहीं है जब कृष्ण हमें यहाँ पे आए। हुँ? तो इसलिए हमें फोकस करना है। चैतन्य महाप्रभु तो केवल पाँच सौ साल, पाँच सौ साल पहले की तो इंसान को हर चीज़ याद है इतिहास में, तो वहीं उसी इतिहास से ये चैतन्य चरितामृत लिया गया। इसमें बता, बता रहा है कि कलयुग कितना विशेष समय है हरिनाम के लिए। पूर्ववत लिखी अब गुणावतार गण, असंख्य संख्या तार ना हया गणन। जैसा कि मैंने गुणावतारों का वर्णन करते हुए बताया था, उसी तरह इन अवतारों को भी असंख्य समझना चाहिए। किन अवतारों को? युगा अवतारों को, क्योंकि ये तो मनवंतर से भी ज्यादा हो गए, क्योंकि किसी के भी द्वारा इसकी गणना करी नहीं जा सकती है, नॉट पॉसिबल. ये इतनी संख्या में है।
चारी युगावतार एत गणन, शोनी भंगी करी तारे पूछे सनातन। इस तरह मैंने चारों युगों के अवतारों का विवरण प्रस्तुत किया है। यह सब सुनकर सनातन गोस्वामी ने महाप्रभु को अप्रत्यक्ष रूप से इंगित किया। हाँ, आप Sanatan Goswami was an intelligent person, आप जानते हैं बड़ा चुन के हुसैन शाह ने सनातन गोस्वामी और रूप गोस्वामी को अपने मंत्रियों पर रखा था, क्योंकि जानते थे ये दोनों अति बुद्धिमान व्यक्ति हैं। अब जब चैतन्य महाप्रभु ने इतने सारे श्लोक बोल दिए तो सनातन गोस्वामी समझ ही जाना था। राजमंत्री सनातन बुद्ध बृहस्पति, प्रभु कृपाते पूछे असंकोच मति। सनातन गोस्वामी जो नवाब हुसैन शाह के अधीन एक मंत्री थे और वे निसंदेह स्वर्ग के प्रमुख पुरोहित बृहस्पति जैसे बुद्धिमान थे। भगवान की असीम कृपा के फलस्वरूप सनातन गोस्वामी ने बिना किसी संकोच के महाप्रभु से पूछा। क्या पूछा? अति क्षुद्र जीव मुई नीच नीचाचार, के मने जानीब कलिते कौन अवतार। सनातन गोस्वामी ने कहा मैं बहुत ही क्षुद्र जीव हूँ। ये गुण होता है एक शुद्ध भक्त का कि वो अपने को बहुत ही निम्न घटिया मानता है, क्योंकि उसको अपने अपराध देखते रहते हैं दिन रात। जो बहुत ही ज़्यादा दुष्ट व्यक्ति है उसको अपने अपराध नहीं देखते हैं। जब मैं तो मेरी क्या गलती है इसमें, इसमें मेरी क्या गलती है, हम्म? तो कहने मैं अत्यंत क्षुद्र जीव हूँ, मैं नीच हूँ और मेरा आचरण भी नीच है, बोला मैं कैसे जान सकता हूँ कि कलयुग में कौन अवतार है? हम्म? मैं कैसे जान सकता हूँ? तो ऑल्दो उनके उनके हृदय में ये बात है कि चैतन्य महाप्रभु अवतार हैं, लेकिन फिर भी कैसे मैं कुछ कंक्लूड कर सकता हूँ? तो भगवान के ऊपर ही डालना चाह रहे हैं सब कुछ, क्या आप ही बताइए। तो ईश्वर के अवतारों के संदर्भ में श्लोक बड़ा महत्वपूर्ण है। आजकल भारत में ऐसे बहुत सारे धूर्त हैं जो अपने आप को ईश्वर देवी का अवतार बताने लगते हैं और इस तरह मूर्ख जनता को धोखा दे रहे हैं। सनातन गोस्वामी ने सामान्य जनता की ओर से अपने आप को मूर्ख एवं नीच आचरण वाले व्यक्ति के रूप में प्रस्तुत किया, यद्यपि वो अत्यंत उन्नत व्यक्ति थे। निम्न लोग वास्तविक ईश्वर को नहीं मानते, फिर भी मूर्ख लोगों को धोखा देने वाले बनावटी ईश्वर को मानने के लिए उत्सुक रहते हैं। इस कलयुग में यही सब चल रहा है। ऐसे मूर्ख लोगों का मार्गदर्शन करने के लिए ही चैतन्य महाप्रभु प्रश्न का निम्नलिखित उत्तर दे रहे हैं। हाँ, मुझे क्या पता कलयुग में अवतार कौन है? तो बोल रहे हैं प्रभु कहे, प्रभु कहे अन्यावतार शास्त्र द्वारे जानी, कली ते अवतार तेछे शास्त्र वाक्य मानी। चैतन्य महाप्रभु ने कहा जिस तरह अन्य युगों के अवतार को शास्त्रों के आदेश के अनुसार स्वीकार किया जाता है, इसी प्रकार कलयुग में भी ईश्वर के अवतार को उसी तरह स्वीकार करना जाना चाहिए ना। पूछ क्यों रहे हो? Don't ask, देखो शास्त्र में क्या लिखा है। कोई अवतार है कि नहीं? हुँ? नहीं डिपेंड करेगा कि वो कितना सोना पैदा कर सकता है, पानी में चल सकता है कि नहीं। हुँ? क्या पता चलेगा शास्त्रों में क्या लिखा है, क्या उसके सिम्टम मैच करते हैं, हुँ? क्या वो सारी चीजें हैं? फिर महाप्रभु कह रहे हैं शास्त्रों के आदेश के अनुसार सुनो हे सनातन, जैसे कि पहले युगों युगों में शास्त्रों में सब कुछ बताया है, वैसे ही यहाँ पर भी पहले उसी के हिसाब से सुनिए। इसलिए कहते हैं कि मनुष्य को गुरु साधु शास्त्र के वाक्य के अनुसार सुनना चाहिए। हुँ?
मनुष्य को साधु पुरुषों, गुरु शास्त्र के वचनों का अध्ययन करके ही किसी वस्तु को यथार्थता के का स्वीकार करना चाहिए, ना कि ऐसे किसी ऐरे गहरे व्यक्तियों के सुनने से। कोई व्यक्ति बहुत ही प्रभावशाली हो जाता है संसार में, हम उनका विचार करते हैं, प्लीज बताइए आपका भगवान के बारे में क्या विचार है। ऐसे नट नट जो होता है, नट नाचने वाला नट जो फिल्मों में नाच रहा है, नाच रहा है कुछ पैसों के लिए, उससे हम पूछ रहे हैं आपका भगवान के बारे में क्या विचार है। कोई एक बॉल को मार मार के बहुत बड़ा आदमी बन गया है, उससे पूछा जा रहा है कि आपका क्या मत है। हुँ? हम कहीं सुन रहे थे ना कि प्रभुपाद ने जब कहीं जा रहे थे तो उन्होंने सुना कि ये लोग क्या कर रहे हैं, इतने सारे लोग क्या खेल रहे हैं। उन्होंने कहा एक बहुत बड़े ग्राउंड था, उसमें कुछ लोग खेल रहे थे, तो उनके शिष्यों ने कहा विदेश में, प्रभुपाद ये लोग जो है उस बॉल को छेद में डाल रहे हैं। ओहो, प्रभुपाद को बड़ा दुख हुआ, इतने सारे लोग अपना समय बर्बाद कर रहे हैं बॉल को छेद में डालने के लिए, और ऐसे लोगों से हम पूछते हैं आपका भगवान के बारे में क्या विचार। तो जो भी फेमस हो चुका है उससे नहीं सुनना है, किससे सुनना है? गुरु साधु शास्त्र के वचनों के अनुसार। जो उस रास्ते में प्रमाणिक है, उसने उसको पढ़ा है, समझा है, आचरण में लेके आया है, अनुगत हुआ है, दास बना है, वही बता सकते हैं। वास्तविक केंद्र बिंदु प्रमाणिक शास्त्र हैं। यदि गुरु प्रमाणिक शास्त्र के अनुसार नहीं बोलता है तो उसे स्वीकार नहीं करना चाहिए, उसको निकाल देना चाहिए अपनी जिंदगी से। हुँ? जैसे कि हम सुनते हैं कि किस प्रकार से बलि महाराज को उनके गुरु क्या बोलते हैं, मत करो इस विष्णु, ये विष्णु है, इसको शरणागति मत करो, तुम्हें लूट लेगा शुक्राचार्य। हाँ, और वो कहते हैं भैया लूट लेगा, what is the purpose of earning everything. अगर कृष्ण ही मांगे तो उन्हें सब दे, दे ही देना चाहिए। हाँ, तो उन्होंने अपने गुरु का ही त्याग कर दिया। इसी तरह यदि कोई साधु शास्त्र के अनुसार नहीं कहता तो वो साधु नहीं है। हाँ, शास्त्र के अनुसार बोलना चाहिए, अपनी कुंजी नहीं बना लेनी चाहिए, कोई कुंजियां अपनी। शास्त्र आपको पता है क्या है, वेद हैं, उसके बाद में ये पुराण है, सबको सबको उन सबका सार हम मानते हैं गीता और भागवतम। जो उनके निचोड़ों के आधार पर नहीं बोलता वो कैसा साधु है और कैसा शास्त्र है, कैसा गुरु है। शास्त्र सबके लिए केंद्र बिंदु है। दुर्भाग्य क्या है, इस समय लोग शास्त्रों को संदर्भ मानते ही नहीं, इसलिए वो धूर्तों का अवतार मान लेते हैं और इसी कारण से अवतार सस्ते हो गए। हुँ? लेकिन जो चैतन्य महाप्रभु के उपदेशों का, प्रमाणिक गुरु के उपदेशों का पालन करते हैं, वे ढोंगी व्यक्ति को अवतार नहीं मानते। कलयुग में चैतन्य महाप्रभु अवतार हैं और नकली अवतार इसका फायदा उठाते हैं। बहुत सारे लोग अभी भी हैं, मैं सुनता हूँ, कई सारे ऐसे भी गुरु हैं जो कहते हैं मैं चैतन्य महाप्रभु का अवतार हूँ, बताइए। और लोग पागल बन के उनको फॉलो कर रहे हैं। ये सही कि हम चैतन्य महाप्रभु का इनकारनेशन हूँ मैं। कहाँ लिखा है शास्त्र में कि वो दोबारा से आएंगे चैतन्य महाप्रभु? वे नदिया के ब्राह्मण के पुत्र थे और उन्होंने संकीर्तन आंदोलन का प्रवर्तन किया। शास्त्रों में उनके माता पिता का नाम लिखा है, उनके पैदा होने की जगह लिखी है मायापुर, मायापुर धाम, मायापुर धाम की जाए, और उनके माता पिता का नाम लिखा है।
कैसे हम कह सकते हैं कोई और व्यक्ति के बारे में, कहाँ लिखा है शास्त्रों में? तो ऐसा चल रहा है, आप लोगों को शायद पता नहीं होगा, लेकिन आपको सतर्क रहना पड़ेगा। कभी ऐसा ना हो कि हम भी ऐसे ढोंगियों के चक्कर में पड़ जाएं और सोचेंगे ओह ये तो साक्षात भगवान के साथ ले जा रहे हैं हमें। तो शास्त्रों के हिसाब से हमें चलना पड़ेगा, ठीक है। आगे जाके देखते हैं सनातन गोस्वामी क्या गूगली फेंकते हैं। हम्म? उन्हें समझ में तो आ ही जाता गया है कि कौन मेरे सामने स्वयं भगवान बैठे हैं और कहे जा रहे हैं शास्त्रों को सुनो। ये नहीं कह रहे कि मैं हूँ, ये नहीं बता रहे हैं कि मैं हूँ, क्योंकि वो एक गुप्त अवतार थे, ठीक है। हरे कृष्णा। श्रील प्रभुपाद की जय, Sri Chaitanya Charitamrita की जय, श्री कृष्णदास कविराज की जय।